भारत देश में मानवाधिकारों के लिए दबे कुचले बहुजन समाज, शोषित वंचित समाज के मानवाधिकारों के लिए सत्रहवीं सदी से कई मानवाधिकार आंदोलन शुरू हुए। चारवाक भगवान बुद्ध से लेकर मान्यवर कांशीराम साहब तक इन मानवाधिकारों ने समय समय पर वंचित शोषित समाज के हक और हकूक की बात की। इन तमाम पूरे श्रृंखला में भगवान बुद्ध के बाद महात्मा ज्योतिबा फुले, राजर्षि शाहू महाराज, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर, पेरियार ए वी रामास्वामी नायकर, श्री नारायणा गुरु ऐसे अनगिनत महापुरुष हैं जिन्होंने अपने जीवन में एक अमूल्य योगदान किया है। लेकिन इन सारे महापुरुषों के विद्रोह में, संघर्ष में डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर का संघर्ष एक अनूठा रहा, एक बहुत महत्वपूर्ण भारत के इतिहास का हिस्सा रहा। और वही डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जो भारत के संविधान के रचयिता है, उनके पूरे संघर्ष को लेकर आज भी उनकी विरासत को लेकर जब लाखों करोड़ों अनुयायी पूरे भारतवर्ष में उनके संघर्ष को आगे लेकर जाने की बात करते हैं, तो आज 6 दिसंबर 2016 है। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इनका साठावा स्मृति दिन है, महापरिनिर्वाण दिन है। इस महापरिनिर्वाण दिन के मौके पर बाबा साहब को चाहने वाले, मानने वाले, उनके संघर्ष को आगे बढ़ाने वाले लाखों करोड़ों लोग एक तरफ उनके प्रति श्रद्धा सुमन अर्पित करके उनके बदौलत जो भी कुछ आज है उनके तरफ वो उनका आभार व्यक्त कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ बाबा साहब के संघर्ष के बदौलत ही जो पढ़े लिखे लोग बने, जो नेता बने, जो आगे बढ़े, नौकरशाह बने, यही लोग जिनको बाबा साहब के आंदोलन का सबसे बड़ा फायदा हुआ, वही लोग आज बाबा साहब का आंदोलन छोड़कर कोई कांग्रेस के रास्ते पर तो कोई मोदी भाजपा के रास्ते पर, कोई संघ के रास्ते पर चल रहा है। ऐसे उन गद्दार अनुयायियों के बारे में हम क्या कहें। बाबा, आज 6 दिसंबर है, आपका महापरिनिर्वाण का साठावा ये सालगिरह है। ऐसे महापरिनिर्वाण के दिन के मौके पर उनको आप माफ़ कर दे, इसके अलावा हम और क्या कह सकते हैं। बाबा, महाराष्ट्र में मराठा मोर्चे के बाद दलित आदिवासी अत्याचार प्रतिबंधक कानून को विरोध होने के बाद नासिक जिले में बाबा आपके बच्चों को गांव-गांव में दौड़ा दौड़ा कर पीटा।
और आपके गुरु भगवान गौतम बुद्ध, इनकी कई जगह प्रतिमाएँ तुड़वाने के बाद तथा इन अप्रिय घटनाओं से क्रोधित होकर और आपके संविधान के सम्मान में लाखों की संख्या में प्रतिरोध मोर्चे निकालने के बाद भी बाबा आपके कुछ नालायक बंदों को थोड़ी भी शर्म नहीं आ रही है। वह मोदी और भाजपा का गुणगान गाए जा रहे, ये बड़ा पीड़ादायक है और दर्दनाक है। और हाँ बाबा, अगर आपके इन नालायक बंदों के अब भी सुधरने के कोई दिन नहीं दिख रहे, क्योंकि वे दिन ब दिन पिछले दो तीन सालों से जब से भाजपा मोदी सत्ता में आए हैं, उनके शरणागत होते जा रहे और उनके राग अलापते हैं। भाजपा और संघ परिवार समूचे आम्बेडकरी आंदोलन को, संघर्ष को, बाबा आपकी विरासत को खत्म करने में पिछले लगभग अस्सी पचासी साल से संघ परिवार पुरजोर ताकत से लगे हैं। वैसे तो उन्होंने हिंदुत्व के नाम पर ओबीसी भाई बहनों का स्वतंत्र आंदोलन कभी भी खड़ा नहीं होने दिया है। देश के नए या दस प्रतिशत आदिवासियों का उनके स्वतंत्र अस्तित्व, संस्कृति, जीवन शैली और राजनीति का अंत करते हुए जाति से मुक्त आदिवासी को जाति के बंधन में बेजोड़ तरीके से जकड़कर आदिवासी से वनवासी बनाया है। ये बात आदिवासी के भी समझ में नहीं आ रही है। बाबा आप अकेले थे, आपका संघर्ष अनूठा था, जिसने उन तमाम बहुजन विरोधी ताकतों को रोक के रखा था। आपकी राजनीति ने, आपके बुद्धि चातुर्य ने और बौद्ध धर्म के सांस्कृतिक परिवर्तन ने उनका विश्वास स्पष्ट किया था। आपके वैचारिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक विद्रोह ने इनके इतिहास और समूचे प्रवाह को हिलाकर रख दिया था। और हाँ बाबा, आपके शक्तिशाली और गौरवपूर्ण संविधान ने तो आपके निर्माण के बाद भी उनके रास्ते को रोक के रखा है। आपके जाने के बाद उनके बहुत सालों के सपने को साकारने हेतु आपके आंदोलनों को वो लोग मिटाने चले हैं। और बाबा, आपके कुछ नालायक बंदे, कार्यकर्ता और नेता उस भीड़ में भी शामिल होकर जाने अनजाने में दुश्मनों का साथ देते नजर आ रहे हैं। लेकिन बाबा साहब, ये भी सच है कि आपके महापरिनिर्वाण के बाद कोई कांशीराम नाम का एक शख्स पैदा हुआ, जिसने आपके कारवां को फिर से संवारा, चलाया और आगे बढ़ाया। इतना ही नहीं तो बल्कि देश के राजनीति में उसका अपना एक वर्चस्व स्थापित किया। लेकिन बाबा क्या करे, आपके ही भाषा में इस देश में क्रांति और प्रतिक्रांति हमेशा एक दूसरे का पीछा करती रहती है। इस सच्चाई का बहुत जल्द पता होने लगा। मान्यवर कांशीराम जी इनके 9 अक्टूबर 2006 को निर्वाण के बाद एक बार फिर आपका कारवां ऊंचाई से ढलान पर आने लगा।
2014 के लोकसभा चुनाव में तो वह शून्य के स्तर पर पहुँच गया। इतना ही नहीं 2014 लोकसभा चुनाव तक देश के कोने कोने में अलग अलग नेता और संगठन जो आपका नारा देने में बिल्कुल सक्षम थे, उन्होंने भी भाजपा मोदी का नारा लगाना शुरू कर दिया। परिणामतः बाबा, समूचे भारत में जो आपका आंदोलन का वर्चस्व बना रहा था, वो धीरे धीरे खत्म होता नजर आ रहा था। बाबा साहब, हम महाराष्ट्र में कुछ साथी इस बात को गंभीरता से लेकर सोच रहे थे और इस सच्चाई को जल्दी समझ पाए और समझकर दोबारा आपके संघर्ष को खड़ा करने का प्रयास शुरू करना शुरू किए। अल्पसंख्यक, पिछड़े समुदाय, ओबीसी, आदिवासी, विमुक्त जाति, इनको जोड़ने का काम शुरू किया। आप और कांशीराम जी इन्होंने बताए हुए रास्ते को अपनाते हुए जाति तोड़ो, समाज जोड़ो को बात को आगे बढ़ाया। Power is the product of struggle, इस कांशीराम जी के बात को मानकर पिछले दो साल से बड़े बड़े जन आंदोलन खड़े किए। हमारे इस प्रयास को दो महीने पहले सिर्फ एक साल हुआ है और बाबा खुशी की बात है कि महाराष्ट्र में हमें इस बात को लेकर एक बड़ा भारी जन समर्थन मिल रहा है। महाराष्ट्र में जनवरी 2017 तक नगर परिषद के चुनाव संपन्न हो रहे हैं। उसका सिर्फ हाल ही में एक चरण खत्म हुआ है, तीन चरण बाकी है और उसके बाद पूरे राज्य में जिला पंचायत, तालुका पंचायत एवं महानगर पालिका चुनाव होने वाले हैं और उसके बाद सीधे लोकसभा और विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं। बाबा बीआरएसपी बनाकर हमें सिर्फ एक साल हुआ। भारत के चुनाव आयोग द्वारा नवंबर 2016 को हम चुनाव आयोग के नीति और नियमों के अनुसार पंजीकृत राजनीतिक दल बन चुके हैं। इस बात को भी लगभग एक महीना ही हुआ है, लेकिन उसकी परवाह किए बगैर अक्टूबर 2016 में ही राज्य के विभिन्न जिलों में होने वाले नगर परिषद चुनाव में अपने मर्यादित शक्ति और साधनों के साथ हम चुनाव मैदान में कूद पड़े। कोकण, मराठवाड़ा तथा विदर्भ के कई जिलों में नगर परिषद चुनाव में संगठन हो न हो, इसके बावजूद कई जगह पर उम्मीदवार उतारे। खुशी की बात यह है कि चुनाव के वक्त पंजीकृत दल न होने के बावजूद भी, सभी जगह चुनाव निशानी की समस्या होने के बावजूद भी, कार्यकर्ताओं को चुनाव जीतने लड़ाने का अनुभव ना होने के बावजूद भी कई जगहों पर कांग्रेस, भाजपा, राकापा ऐसे शिवसेना जैसे बड़े राजनीतिक दलों का विरोध करते हुए बीआरएसपी ने बहुतांश जगह बेहतरीन चुनाव प्रदर्शन करके सबको चौंकाया है। सिर्फ तीन उम्मीदवार जीते हैं, लेकिन बल्लारशाह नगर परिषद अध्यक्ष के चुनाव में कांग्रेस, शिवसेना, राकापा और अन्य दलों को पीछे छोड़ते हुए भाजपा के किलेदार, महाराष्ट्र के वित्त मंत्री और केंद्र के राज्य मंत्री इनके गढ़ में बीआरएसपी ने भाजपा को एक बड़ी कड़ी टक्कर देते हुए महाराष्ट्र की राजनीति में एक नया अध्याय शुरू किया है।
काश अगर वहाँ चुनाव यंत्रणा, शराब और नोटों का अगर गलत तरीके से इस्तेमाल नहीं होता तो वही जगह पर बीआरएसपी भाजपा को हराकर बाबा आपका पहला अंबेडकरी दल होता जिसने भाजपा को हराने का काम किया होता। तकरीबन 10 जगह हमारे उम्मीदवार सिर्फ 100-150 वोटों से कम अंतर से हार गए, लेकिन अंबेडकरी आंदोलन, बहुजन आंदोलन का अस्तित्व और संघर्ष के सामने दुश्मन के भी पसीने छुड़ाने में हम सफल रहे। और ये हमारी कोशिश सिर्फ ग्रास रूट लेवल पे नहीं थी बाबा, तो ऊपरी स्तर पर हमने नॉन कांग्रेस नॉन बीजेपी दलों का गठबंधन बनाते हुए चुनाव जीतने के लिए अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी। बाबा साहब आपके परंपरागत रिपब्लिकन पार्टी के सारे कार्यकर्ता और नेता, इनको साथ में लेने की कोशिश की, जो आए उनको खुशी से अपनाया, लेकिन जो कांग्रेस भाजपा के पिछलग्गू बनकर रहे उनको हमने अपने से हमेशा के लिए विदा किया। और इसलिए बाबा आपके मार्ग पर चलकर, कांशीराम जी के बताए हुए रास्ते पे चलकर फिर से हमने आपका आंदोलन, आपका संघर्ष महाराष्ट्र में रिवाइव करके कामयाब बनाने की कोशिश की है। और इसमें महाराष्ट्र में हमारे जो गोर गरीब समुदाय के कार्यकर्ता है, उन्होंने भी तन मन धन से काम करना शुरू कर दिया है। उनके प्रयास की मैं सराहना करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि ऐसे जिगरबाज कार्यकर्ताओं के भरोसे कोई भी आंदोलन, खास करके समाज परिवर्तन, आर्थिक आंदोलन का, बहुजन आंदोलन सफल हो सकता है। और इसलिए आने वाले सभी चुनाव में हमारी यह अपेक्षा भी है कि उन चुनाव में भी हमारे तमाम महाराष्ट्र के कार्यकर्ता साथी अपना मान अपमान की परवाह किए बगैर बाबा साहब आपके कारवां को मंजिल तक पहुंचाने के लिए जी जान लगाएंगे और कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगे, इस बात का मुझे विश्वास है। क्योंकि बाबा साहब आपके नाम पर झूठी बिकाऊ राजनीति करने वाले दलाल नेताओं को हम आने वाले दिनों में सबक भी सिखाना चाहते हैं, जिससे हमारे महापुरुषों का आंदोलन आने वाले दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा गतिमान और शक्तिमान हो, क्योंकि हम अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे ऐसे सच्चे प्रयासों से ही आपको हम सही रूप से एक अच्छी आदरांजलि, श्रद्धांजलि दे सकते हैं। बाबा साहब, यह खुशी की बात है कि हमारे ये रिवाइवल के प्रोसेस के प्रयास को महाराष्ट्र में भारी जनसमर्थन मिल रहा है, चुनाव में सफलता मिल रही है और इसलिए हमें पूरा विश्वास है कि जब हम 10 साल का प्लान बनाकर महाराष्ट्र के राजनीति में फुले शाहू आम्बेडकर की राजनीति विरासत को किसी भी कोशिश करके सफल बनाकर रहेंगे, ये जब एजेंडे के साथ चल रहे तो हमें पूरा विश्वास है कि 10 साल के अंदर हम पूरी कोशिश लगाकर, जी जान से कोशिश करके महाराष्ट्र में फुले शाहू आम्बेडकर राजनीति की खोई हुई ज़मीन को वापस पा लाएंगे और उसकी प्रतिष्ठा को पुनर्प्रस्थापित करेंगे। बाबा, अंत में मैं क्या कहूँ, बस आपके राजनीतिक सबसे बड़े शिष्य आदरणीय कांशीराम जी की ही बात दोहराना चाहूँगा। बाबा साहब कांशीराम जी हमेशा कह, कहा करते थे कि बाबा तेरे मिशन की जाने ना देंगे शान, तेरे मिशन के वास्ते हम दे देंगे अपनी जान, और पूरी जान की बाजी लगाकर आने वाले दस साल में किसी भी स्तर पर जाकर बाबा आपके कारवा को महाराष्ट्र में एक शक्तिशाली रूप देकर पुनर्स्थापित करेंगे। इस विश्वास के साथ बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी की तरफ से मैं आपको आपके साठवें महापरिनिर्वाण दिन के मौके पर आदरांजलि अर्पित करता हूँ।